सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लुओबू जियोयान के दोनों भाइयों को परेशान करने लग गया था, पर जियोयान के दोनों भाइयों ने अपने ग्रुप के गद्दार भेड़ियों को पकड़ने की योजना बनाई थी। जियोयान ने अपनी बॉडी को ठीक करने के लिए फायर लोटस सीड का यूज किया, पर वो फायर लोटस सीड के अंदर बढ़ती हुई ऊर्जा को एब्जॉर्ब करने में असमर्थ रहा, इसीलिए वो सेवन कलर्ड पाइथन को ऊर्जा खिलाने लग गया, पर वो मेडुसा में तब्दील हो गया था। फिर अब हमें मिस्टिक क्लाउड सेट को दिखाया जाता है, जहाँ नालन और गी सेक्ट लीडर यूनियन को मोचेंग के बारे में बता रहे होते हैं कि जब हम उसकी पार्टी में गए तो वहाँ दो नकाबपोश आए थे, जिनमें से एक बहुत ही पावरफुल डुवांग यानी फाइट एम्परर था, जिन्होंने मैजिकल बीस्ट के सैंपल से साबित किया कि मोचेंग मासूम जानवरों के ऑर्गन को ट्रांसप्लांट करके पावरफुल बन रहा है। ऐसा करके उसने हमारे मिस्टिक क्लाउड सेट की रेपुटेशन को गंदा किया। ग्रेट लीडर यूलेंग उनसे पूछता है कि क्या दूसरों के पास सबूत है कि मोचेंग ने क्राइम किया। गी कहता है कि उन दो नकाबपोश लोगों को मोचेंग की लेबोरेटरी में कई बीस्ट की लाशें मिली और हमारे पूछने पर मोचेंग ने कोई जवाब नहीं दिया। यूनियन कहती है कि क्या तुम उस डुहांग की पहचान जानते हो, क्या उसने ब्लैक रोब पहना था? नालन कहती है कि उसने ब्लैक रोब नहीं पहना था और हम जल्दी वहाँ से निकल आए थे। यूनलेंग कहता है कि हमें मोचेंग के बुरे कामों को छिपाना होगा क्योंकि इससे हमारी यूनलेंग सेट की रेपुटेशन को ठेस पहुंचेगी। अगर हमने मोचेंग की इन्वेस्टिगेशन करने पर जोर दिया तो मुझे लगता है कि वो चार डुहुआंग की नफरत वापस जाग उठेगी और हमारे यूनलेंग सेट के चीफ के पद छोड़ने के बाद हमारी सेक्ट लीडर केवल डुहुआंग लेवल पर है। अगर वो चारों डुहांग गुस्सा हुए और हमारे यूनलेंग सेट से लड़े तो हमें बड़ी समस्या हो सकती है। यूनियन भी उसकी बातें समझकर कहती है कि भले ही यूनलेंग सेक्ट हमेशा ईमानदार रहा हो और हम मुसीबत से भी नहीं डरते, लेकिन 3 ईयर एग्रीमेंट जल्दी आने वाला है, इसलिए हमें कोई परेशानी मोल नहीं ले सकते। और यूनलेंग को कहती है कि मोचेंग की सच्चाई जितने भी निर्दोष लोगों को पता थी उन्हें इनाम देकर उनका मुंह बंद कर दो। वहीं फिर हम जियोयान को देखते हैं जिसकी गोद में अभी भी मेडुसा लेटी हुई थी और उसकी उंगली को सक कर रही थी। जियोयान अपनी उंगली निकालने की कोशिश करता है पर उसकी उंगली नहीं छोड़ती और उसे बाइट करके उसकी डुक्यू को अपने अंदर सोखने लगती है। जियोयान इससे हैरान होता है क्योंकि मेडुसा उसकी बॉडी से फायर लोटस सीड की एक्स्ट्रा एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रही थी, लेकिन थोड़ी देर बाद वो जियोयान की सारी डुक्यू को एब्जॉर्ब करने लगती है। यह देखकर जियोयान खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगता है और ग्रीन लोटस कोर फ्लेम दिखाकर उसे कहता है कि पहले तुम्हें इसी ओनली फ्लेम ने जलाया था और मैं तुम्हारी पावर को अच्छे से जानता हूँ, तुम मुझे आसानी से मार सकती हो, पर तुम अभी ऐसा नहीं कर सकती। मुझे पता है तुम्हारी स्ट्रेंथ अभी पूरी तरह से रिकवर नहीं हुई है, तुम मेरी सारी डुक्यू को अवशोषित करना चाहती हो, भले ही मुझे मरना पड़ा।
पर मैं तुम्हें इस हेवनली फ्लेम से जला दूंगा। मेडुसा उसे छोड़ देती है तो जियोयान दूर जाकर हेवनली फ्लेम की रोप बना लेता है। मेडुसा कहती है कि तुम मुझे धमकी देने वाले पहले व्यक्ति हो। जियोयान कहता है कि तुम भी मुझे बाइट करने वाली पहली वुमन हो। मेडुसा कहती है कि तुमने मुझे जो ऊर्जा दी वो फायर लोटस सीड की थी, यदि तुम्हारे पास ग्रीन लोटस कोर फ्लेम नहीं होती तो मैं तुम्हें बहुत नुकसान पहुंचाती, पर मानना होगा कि जियोयान तुम बहुत बहादुर हो। तुमने न केवल मेरे टेम्पल में घुसपैठ करने की हिम्मत की, बल्कि तुमने मेरे उस बीस्ट रूप को भी एक पेट की तरह रखा। मैं ऐसे साहस को पहली बार देख रही हूँ। जियोयान कहता है कि मैंने कोई हिम्मत नहीं की, वो हेवनली पाइथन मेरा पीछा करना चाहता था। मेडुसा जियोयान के पास आकर उसे मारने की कोशिश करती है पर कुछ नहीं होता और वो जियोयान से कहती है कि लगता है मेरी ताकत वापस नहीं लौटी, पर जब मैं फिर से जागूंगी तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगी, क्योंकि संसार में ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ जो इस रानी को अपना पेट बना सके। और वो वापस से सेवन कलर पाइथन में चेंज हो जाती है। जियोयान की सांस में सांस आती है। जियोयान उस ग्रीन लोटस कोर को अपने हाथ में लेता है और उसे एहसास होता है कि उसकी फायर कंट्रोल कैपेबिलिटीज इंप्रूव हुई है। सेवन कलर पाइथन जियोयान के हाथ में आ जाता है और मायूसा चेहरा बनाने लगता है। जियोयान समझ जाता है कि उसे भूख लगी है, इसीलिए उसे विंग्ड लायन बर्थ एसेंस देता है। सेवन विंग्ड पाइथन इससे बहुत खुश होता है और उसे लेकर पीने लग जाता है। जियोयान सोचता है कि फायर कंट्रोल कैपेबिलिटीज में सुधार फायर सीड की वजह से हुआ है और वो उस रोप को एक वीप की तरह कंट्रोल करके हमला करने की कोशिश करता है, पर उसका हमला सेवन कलर पाइथन पर हो जाता है, लेकिन वो अपने मुंह से पर्पल फ्लेम निकालकर उस हमले को रोक देता है और आगे से हट जाता है। जियोयान सोचता है कि अगर मेरे पास खुद की 100 फ्लेम होती तो मास्टर को कोई हार्म नहीं पहुंचाता। सेवन कलर पाइथन वापस जियोयान के कंधे पर आ जाता है क्योंकि वो बर्थ लायन एसेंस खत्म हो गया था और उसे अभी भी भूख लगी थी। तो जियोयान एक और बर्थ एसेंस की बोतल निकालता है और उसकी एक बूंद को अपने हाथ पर लेता है जिससे पर्पल फ्लेम निकलती है, पर यह बहुत छोटी थी। जियोयान सोचता है कि जब इस सेवन कलर पाइथन ने इस पर्पल फ्लेम का सेवन किया तो उसकी वॉमिटी में बहुत ज्यादा पर्पल फ्लेम बनती है। जियोयान सोचता है कि इसके सलाइवा की वजह से हो सकता है। जियोयान को इससे आइडिया आता है कि वो पर्पल फ्लेम को एक्टिवेट करने में सेवन कलर पाइथन की मदद से पिल बना सकता है। वहीं बाहर लुओबू के साथी जियोडिंग से कहते हैं कि आपकी पावर को देखते हुए हमें नहीं लगता कि आप कमांडर की पोजीशन के योग्य हैं। जियोडिंग को पता था कि लुओबू ने उन्हें ऐसा कहने को कहा है, इसीलिए लुओबू को बाहर आने को कहता है। लुओबू बाहर आ जाता है और अपने सभी साथियों को वहाँ बुला लेता है और जियोडिंग से कहता है कि मेरे आदमियों ने सही कहा, तुम कमांडर पद के हकदार नहीं हो, मगर जियोयान नहीं होता तो मेरा सेंट मर्सनरी ग्रुप अभी भी जिंदा होता, पर अब जियोयान मर चुका है, इसीलिए तुम दोनों मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जियोडिंग हंसता है और उसके ग्रुप के सभी साथी उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं और यही उनका प्लान था कि लुओबू और वो उसके सभी साथियों को पकड़ ले। लुओबू को इससे गुस्सा आता है और वो कहता है कि तुम दोनों मेरा सामना नहीं कर सकते, अभी भी हमारी पावर में काफी गैप है। और वो डुक्यू आर्मर को एक्टिवेट कर लेता है। जियोली और डिंग दोनों मिलकर उस पर हमला करने लगते हैं और उसे कड़ी टक्कर देने लगती है। जियोली अपनी लाइटनिंग एलिमेंट पावर का यूज करके आकाशीय बिजली को एब्जॉर्ब करता है। ये देखकर लुओबू नीचे से हटने लगता है, मगर जियोडिंग अपनी वुड पावर से उसे पकड़ लेता है और जियोली उस पर हमला करता उसका कवच डैमेज कर देता है। लुओबू गुस्से में उस पर हमला करता है। वहीं जियोयान पर्पल फ्लेम पिल बना लेता है और सोचता है कि मैं इसे ग्रीन लोटस फ्लेम के साथ मर्ज करके एंग्री बुद्धा फायर लोटस को बना सकता हूँ। तभी बाहर उसे धमाके की वॉइस सुनाई देती है। बाहर आकर वो बोडोंग से पूछता है कि यहाँ क्या हो रहा है। बोडोंग उसे पूछता है कि क्या तुम पूरी तरह से ठीक हो चुके हो। जियोयान हमें जवाब देता है तो बोडोंग उसे पूरी बात बताते हैं कि लुओबू को लगा कि तुम मर गए हो, इसीलिए उसने मर्सनरी बॉस की पोजीशन पाने के लिए तुम्हारे दोनों भाइयों पर हमला कर दिया। जियोयान को गुस्सा आता है और वो तेजी से उस तरफ चला जाता है। वहीं जियो डिंग और जियोली अभी भी लुओबू से लड़ रहे थे पर उसे जीत नहीं पा रहे थे, पर वो चालाकी से उसके आर्मर को तोड़ रहे होते हैं। जियोडिंग लुओबू के सीने में तलवार घोंप देता है और कहता है कि यार मान लो। लुओबू कहता है कि ऐसा कभी नहीं होगा और वो उस तलवार को सीने के आर पार निकालकर जियोडिंग की गर्दन पकड़ लेता है और उसकी गर्दन को दबाता हुआ कहता है कि तुम दो डूशी मिलकर एक दाडूशी का सामना नहीं कर सकते। जियोली अपने भाई को बचाने के लिए उस पर हमला करता है पर उसे दूर फेंक देता है और अब लुओबू जियोडिंग को मारने लगता है। जियोयान तेजी से वहां आता है और लुओबू पर हमला करके उसे दूर गिराकर कहता है कि तुम्हें क्या लगा कि मैं मर गया। लुओबू को अपने आदमियों पर गुस्सा आता है। वो कहते हैं कि हमें जियोडिंग ने कहा था। जियोडिंग अपने भाई से माफी मांगता है कि मैंने झूठी अफवाह फैलाई। लुओबू लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। जियोयान अब पर्पल फ्लेम पिल लेकर पर्पल फ्लेम को एक्टिवेट कर लेता है और उसे ग्रीन लोटस कोर फ्लेम के साथ मर्ज करने लगता है। बोडोंग इसे डर जाता है और पीछे हटते हुए कहते हैं कि तुम सच में पागल हो, तुम पिछली बार नहीं मरे तो इस बार मरने की कोशिश कर रहे हो। सभी लोग पीछे हटने लगते हैं। लुओबू भी जियोयान पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है पर जियोयान उस पर एंग्री बुद्धा फायर लोटस से हमला कर देता है। लोटस लुओबू की तलवार तोड़ता हुआ उसे बहुत घायल कर देता है। उस लोटस की वजह से एक भयानक धमाका होता है पर इस बार उसकी ऊर्जा से बाकी किसी को चोट नहीं पहुंचती। बोडोंग कहते हैं कि उसने लोटस को परफेक्ट कंट्रोल किया, ये बच्चा अलग अलग फायर को कंट्रोल करने में माहिर होता जा रहा है। जियोयान को अपने मास्टर की बात याद आती है और वो गुस्से में लुओबू को पूरी तरह से मारने के लिए आगे बढ़ता है पर उसके दोनों भाई उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि मर्सनरी ग्रुप के कुछ कानून है, हम इसे नहीं मार सकते। जियोयान रुक जाता है। फिर हम देखते हैं कि जियोयान बाहर बैठकर अपने मास्टर की याद में बहुत ज्यादा वाइन पी रहा था। बोडोंग भी वहां आते हैं और वो कहते हैं कि लगता है तुम्हारे दिमाग में कुछ चल रहा है, क्या तुम किसी को मिस कर रहे हो। जियोयान शराब पीकर कहता है कि हम कल सुबह इंपीरियल कैपिटल की तरफ निकल जाएंगे ताकि मैं जल्दी से सोल पावर को रिस्टोर करने की मेडिसिन ढूंढ सकूं।
बोडोंग वहां से चले जाते हैं। जियोयान बोतल पर बोतल शराब पी रहा था। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का 5K like हम जल्दी पूरा कर दे। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.